हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का video काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले है क्योंकि यहाँ पे मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि अगर आपके चैनल पे आपके video पे copyright claim आ चुका है तो आप उसे कैसे एडिट करके music को हटाएंगे। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको बताऊँ कि अगर copyright claim आ चुका है, आपने व्लॉग बनाया या फिर कोई भी ऐसा video बनाया जिसमें बैकग्राउंड music है और उस पर copyright claim आ गया है, तो उस music को कैसे इरेज करेंगे, एडिट करेंगे, वो मैं लाइव आप सभी को दिखाने वाला हूँ। जानना चाहते हैं तो video को एंड तक जरूर देखिएगा और video को लाइक करें, कमेंट्स करना ना भूलिए। चलिए दोस्तों जान लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम चलेंगे लैपटॉप स्क्रीन पे, तो चलिए चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन पे। स-, दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे सामने जो है ना और लैपटॉप स्क्रीन ओपन हो चुका है और सिंपल सा मुझे अपने प्रोफाइल पे क्लिक करना है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे मैं लाइव आपको दिखाऊंगा, हो सकता है कि कुछ इशू हो तो यहाँ पे मैं चलता हूँ अपने जिस पे यानी कि अ, जिस video पे मुझे copyright claim मिला है, पहले सबसे मैं वहाँ पे चलता हूँ ताकि वहाँ से remove कर सकूँ, हटा सकूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैं अपने प्रोफाइल पे क्लिक किया और उसके बाद से यहाँ पे youtube स्टूडियो पे चलेंगे। जब youtube स्टूडियो ओपन होगा तो यहाँ पे आपको सारी जानकारी मिल जाएगी और दो मिनट लगेंगे बस बस थोड़ा सा नेट जो है ना हमारे यहाँ का ख़राब चल रहा है जिससे काफ़ी दिक्कत हो रही है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने अपना जो मिर्ची व्लॉग यानी कि जो व्लॉगिंग से रिलेटेड youtube चैनल है वो मेरा ओपन हो चुका है। अगर आप लोगों ने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन, जी हाँ दोस्तों, video receive a copyright claim, यहाँ पे लिख रहा है कि मुझे video पे copyright claim मिला है और यहाँ पे व्यू ऑप्शन का, आ, व्यू ऑप्शन पे मुझे क्लिक कर देना होगा। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही दोस्तों यहाँ पे व्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो मेरे सामने स्टेटस ओवरव्यू आ, का ऑप्शन आ गया है। स्टेटस ओवरव्यू आ चुका है और यहाँ पे आप देखेंगे ये कह रहा है कि जो ऑनर है, जो music का ऑनर है, वो मुझे क्लेम दिया हुआ है, इसे मेरे चैनल पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चैनल पे not effect <coughs> चैनल पे not affected लिखा हुआ है, विजिबिलिटी में पब्लिक है और मोनेटाइजेशन में इन एलिजिबल है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं नीचे चलता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे कंटेंट यूज जो है लिखा हुआ है हमें तुमसे प्यार कितना। जी हाँ दोस्तों, ये जो है ना, आ, जब आज से एक साल पहले मैं इस सॉन्ग को यूज़ किया था उस समय आ, नो copyright सॉन्ग था। जी हाँ दोस्तों, यानी कि नो copyright सॉन्ग था और आज के डेट में इसे मुझे क्लेम मिला हुआ है। इसका मतलब है कि जिस बंदे ने आ, उस वक्त आज से एक डेढ़ साल पहले जब वो video अपलोड किया था तो वो क्रिएट कॉमन video था और उसके बाद से जब आज के डेट में उस बंदे ने क्या किया है कि इस video को स्टैंडर्ड लाइसेंस में कन्वर्ट कर दिया है, उसके बाद मुझे क्लेम दे दिया है। तो यहाँ पे मुझे बता रहा कि हमें तुमसे प्यार कितना चौदह सेकंड से लेकर के बावन सेकंड तक इस सॉन्ग को यूज़ किया गया है। तो सिंपल सा मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे एक बार क्लिक करते हैं, जो सेकंड वाला पार्ट है तो यहाँ पे शो हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे तो आपको मैं बताऊँ, ये पहले तो सॉन्ग आपको म्यूट कर दूँ, नहीं तो इस आ, video पे भी मुझे copyright claim मिल जाएगा। तो सिंपल सा आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ से यानी कि चौदह सेकंड से बावन सेकंड तक जो है ना मुझे ये सॉन्ग मिला हुआ है और इसे मुझे remove करना है, हटाना है। तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा, तो मुझे यहाँ पे तीन डॉट जो है इस पे मुझे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आप देखेंगे trim out segment, replace song और म्यूट सॉन्ग, आप तीनों भी चीज़ यहाँ पे कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर रिप्लेस करना चाहते हैं तो रिप्लेस कर दीजिए और यहाँ पे ट्रिम आउट सेगमेंट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं और म्यूट सॉन्ग करना चाहते हैं वहाँ पे आ, मतलब कि उसे बंद करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। लेकिन मुझे दूसरा सॉन्ग यूज़ करना है तो यहाँ पे रिप्लेस सॉन्ग पे मुझे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि एक और इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सिंपल सा मैं आपको दिखा दूँ, थोड़ा सा नेट की इशू है दोस्तों। तो यहाँ पे आप लोगों ने देखा कि हमारे सामने एक इंटरफेस और ओपन हो, हो गया है और यही नीचे में जो ऑप्शन दिख रहा है ना यहाँ पे, यही ऑप्शन जो है यानी कि जो सॉन्ग मैंने यूज़ किया है वो यहाँ इतने दूर में है। ये दोस्तों चौदह सेकंड से बावन सेकंड तक। तो मुझे इसे हटाना है। तो हटाने के लिए क्या करना होगा, तो ऑलरेडी music youtube की तरफ से मुझे बहुत सारे music यहाँ पे मिले हैं। आप यहाँ से कोई भी music को जो है ना सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं ऑलरेडी यहाँ पे स्टार्ट जो है ना इस पर मुझे क्लिक करना है, यानी कि जो मैंने ऑलरेडी पहले से music सेव कर रखा है वो यहाँ पे शो हो रहा। अब यहाँ पे सिंपल सा काम करना है दोस्तों। पहले अगर आप चाहें तो यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है, ये जगह जो है हट जाएगा और यहाँ पे आप प्ले करके देख सकते हैं। और मैं यहाँ पे जो ऑलरेडी पहले से जो मैंने music सेलेक्ट किया उस पर एक बार क्लिक करके चेक कर लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये music मुझे काफ़ी पसंद है, तो इस music को ही मुझे लगाना है। तो इसके लिए सिंपल सा काम करना होगा, ऐड पे मुझे क्लिक करना होगा। जैसे दोस्तों ऐड पे क्लिक करेंगे तो मेरा music यहाँ पे लग रहा है। आप यहाँ पे देखेंगे कि ये music थोड़ा सा यहाँ पे बफरिंग हो रहा है। थोड़ी ही देर बाद यहाँ पे हमारा जो music है वो लग जाएगा और मैं यहाँ पे सेव करूँगा। प्ले करके भी आपको मैं दिखाऊँगा कि जो पहले से music लगी हुई है वो कैसे यहाँ पे हट गई। यहाँ पे मैं प्ले करता हूँ।
और यहाँ पे देख रहे हैं कि हम लोग के भाषा में ये फलानी बोलते हैं, पता नहीं आप लोग क्या बोलते होंगे, ये भी देख लीजिए, लकड़ी देख लीजिए। और जो हेलीकॉप्टर बन रहा है, ये जो ताड़ का पेड़ है।
हमारी जो हिंदुस्तान की संस्कृति है यही कहती है कि आपस में भाईचारगी कायम।
आप लोगों ने देखा कि यहीं पे मैंने music उसे ऐड किया है, पहले वाला music मैंने हटा दिया है।
तो दोस्तों यहाँ पे सिंपल सा ऊपर जाना है और सेव कर देना है। सेव करने के बाद से यहाँ पे मुझे सेव कर देना है और यहाँ पे लिख रहा है रेडी टू रिप्लेस सॉन्ग और यहाँ पे मैं सेव कर देता हूँ। सेव करने के बाद से थोड़ा सा समय लगेगा और मेरा जो सॉन्ग है वो अब सेव हो चुका है पूरे तरीके से। और यहाँ पे आप देखिए जो copyright claim वगैरह था वो पूरे तरीके से हट चुका है। अब मैं यहाँ पे जो है ना एक बार रिफ़्रेश कर देता हूँ ताकि आप सभी को लोगों को अच्छे तरीके से समझा सकूँ। अब कोई भी यहाँ पे हमारा जो आ, मतलब कि ऐड चलेगा इस video पे तो उसका रेवेन्यू अब सामने वाले के पास नहीं जाएगा, बल्कि अब मुझे इसका रेवेन्यू मिलेगा। तो ये <coughs> copyright claim था, तो सोचा कि इस पर एक प्रॉपर video बना करके आप सभी को समझा सकूँ।